सूखी और झाड़ियों से अटी पड़ी ये नहरें उत्तर प्रदेश के लखीमपुर जिले में इनकी साफ सफाई और मरम्मत पर सिंचाई विभाग लाखों रुपए खर्च करने के दावे कर रहा है, लेकिन इनकी तस्वीरें कुछ और ही बयां कर रही हैं। ना तो नहरों की साफ सफाई हुई है और ना ही इनमें पानी आया है। अब सिंचाई के लिए पानी का इंतजार कर रहे किसानों को अपनी फसलें खराब होने का डर सता रहा है।
नहरों की सफाई नहीं हुई है और हमारे खेतों में अभी तक पानी की कोई व्यवस्था नहीं हुई है। हम सरकार से अपील करते हैं कि जल्द से जल्द नहरों की सफाई हो और हमारे खेतों तक पानी पहुँचे।
सिंचाई हो ही नहीं पा रही है, गेहूँ सूख रहे हैं और गन्ने की फसल भी खराब हो रही है और गेहूँ भी सूख रहे हैं और नालों और नहरों की सफाई हो नहीं रही, पानी आ नहीं रहा है।
लखीमपुर में 118 किलोमीटर राजवाहे और एक सौ तिरासी नहरों की सफाई के लिए एक करोड़ उन्नीस लाख रुपए आवंटित किए गए, लेकिन नहरों की हालत बताती है कि साफ सफाई कागजों में ही दर्ज होकर रह गई है। हालाँकि जब नहरों की बदहाली के बारे में अधिकारियों से पूछा गया तो वो उनकी सफाई होने का दावा करते नजर आए।
नहीं तो ऐसा मतलब अगर किसी का आरोप है तो वो बताए, पर्टिकुलर जगह बताए कि वो कौन सी जगह है, उसको हम दिखवाते हैं क्यों नहीं हुई है। वैसे जो है जितना लक्ष्य था, लक्ष्य हंड्रेड परसेंट काम पूरा हुआ है। ये मतलब विभागीय समिति द्वारा भी देखा गया है, उच्चाधिकारियों द्वारा भी देखा गया है, हम लोगों के द्वारा भी देखा गया है।
अधिकारियों का जो भी दावा हो, लेकिन जमीनी हकीकत उससे मेल नहीं खा रही है। इससे साफ सफाई के लिए आवंटित पैसों में बंदरबांट की आशंका को खारिज नहीं किया जा सकता है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी से प्रभाकर शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, सुराज एक्सप्रेस।